विल्कम तो मैं चैनल मेरा नाव विक्रमै और जैसे के आज आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ यहां आप यहां पे देख सकते हो आंडॉड वर्शन और यहां पे सेकृरिटिटी पैच आपको यहां पे बता देता हूँ जो के आंडॉड 9 पर देखते हूं मिलत है यहां पे मैं नवेंबर सेकृरिटिटी पैच के साथ जो है आपको यहां पे बूर्ट अनलॉक करके बताने वाला हूँ यहां पे आप देख सकते हो यहां पे मैं में बात करूं तो जो कि ड्राइवर्स आपको प्रॉब्लम क्रिएट करता है जो कि PC के अंदर ड्राइवर ना इंस्टॉल होने के कारण जो है आपका डिवाइस यहां पे कनेक नहीं होता है तो यहां पे बहुत सारा जो है मुझे कमेंट आ रहा था कि मुझे कनेक नहीं हो रहा है PC से तो उसके बारे में भी इस वीडियो में बताने वाला हूँ ड्राइवर्स आपको कैसे सेफ़े और लोस फोगा है तो यहां पर स्टेबस आपके नबर के वाटियांगे पर आपको आपको अपकंड़ लेया है इसको आपको ऑन कर लेना है उसके बाद जो ओम ऑनicides टीबगिंग इसको भी आपको वार्न कर लेना है यहाँ पे जो है phone का जो work यहाँ पे कदम हो चुका है उसके बाद जो है phone को यहाँ पे fast boot mode में रख लेना है उसके लिए power button और volume down button दोनों को present hold करना है जब तक कि आपका phone fast boot mode में ना चला जाए phone जो है off हो चुका है यहाँ पे आप देख सकते हो phone जो है fast boot mode में आ चुका है यहाँ पे अभी मैं PC से connect कर लेता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो PC के अंदर आ चुका हो आपको जो है link description में मिल जाएगा platform tool का उसको download कर लेना है उसके बाद आपको extract कर लेना है उसके बाद आपको open कर लेना है जैसे कि platform tool को यहाँ पे आपको simple type करना है cmd आपको type करके enter कर लेना है उसके बाद एक command prompt ओपर हो जाएगा उसके बाद आपको यहाँ पे type करना है fast boot devices यहाँ पे आपको fast boot devices type करना है यहाँ पे आप देख सकते हो simple enter कर लेना है अगर यह random number आप देख पा रहे हो तो आपका जो device है यहाँ पर connected है अगर यह random number आपको नहीं देखाता है तो आपका जो device है यहाँ पर connected नहीं है आपका cable fault रह सकता है नहीं तो आपका PC के अंदर कुछ problem हो सकता है जैसे कि आपको चेक करना है तो आपको जाना है device manager में बेदेखते हो तो यहां क्या कर लेना है मैं यहां पर करूंगा अगर आप यहां पर विनडोस्ट 7 तो यहां पर फट यहां पर प्रावलम देखने को मिल सकता है मैं करूंगा अगर आप Windows 10 यूज करो तो बहुत ही जादा चाहोगा Windows 10 यहाँ पर बहुत जादा स्मूध है और ड्राइवर्स जो है आटोमेटिकल यहाँ पर इंस्टॉल कर लेता है यहाँ पर मैं आपको बदा देता हूँ जैसे कि ऑगी जैसे के वकिंगे इसके गा यहाँ पर जैसे का शुका है उसके बाद आपको पर उसके लिटेक करकलेना है जैसी कि फास्ट्ट बूट स्पेस देना है यहाँ पर ओए व्यम ऑनलॉक आपको यहाँ पर टैप करन Jews यहां पर आप देख सकते हैं उसके बाद simple इंटर करना है तो यह जो method है simple method है आप भी अपने device का bootload और unlock कर सकते हो जैसी कि यहां पर instruction आ चुका है जैसी कि bootload और unlock हो चुका है यह भी method follow करके अपने device का bootload और भी आप unlock कर सकते हो यहां पर कुछ problem देखने को मिल सकता है Windows 7 में त बेल आकोन को भी दबालीजे तो फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद